Hello students, welcome to easy school classes. Class 9th के फिजिक्स के कंसेप्ट में हम देख रहे हैं चैप्टर नंबर 9 और इसमें हम सॉल्व करेंगे आज क्वेश्चन नंबर 11, 12, 13 एंड 14, जो कि एनसीईआरटी की बुक पेज नंबर 128 और 129 की एक्सरसाइज के पार्ट है। सो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 से। सो क्वेश्चन नंबर 11 है, two object each of mass 1.5 kg are moving in the same straight line. So अगर मैं कहता हूँ कि एक मेरे पास मास है ये M one, one point five K G का, ये ऐसे मूव कर रहा है, और एक और मास है मेरे पास 1.5 के जी का एम टू, और ये भी ऐसे मूव कर रहा है। इन द अपोजिट डायरेक्शन है, तो इसको हम ऐसे बनाएंगे, ये दोनों एक दूसरे की तरफ मूव कर रहे हैं। The velocity of each object is 2.5 metre per second, यानी इसकी वेलोसिटी you वन कितनी है 2.5 मीटर पर सेकेंड, और यू टू कितनी है 2.5 metre per second. Now after the collision they stick together, मतलब कि अगर मैं एक डायग्राम बनाता हूँ यहाँ पे आफ्टर कोलिजन का, तो ये दोनों एक दूसरे के साथ स्टिक हो गए कुछ इस तरह से, ठीक है। सो हमें बताना है what will be the velocity of the combined object after the collision. So we have to find the momentum, और principle of conservation of momentum से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। So the principle of conservation of momentum क्या कहता है, that M one U one plus M two U two and this will be conserved, यानी इसका क्या उतना हो जाएगा भाई, दोनों इकट्ठे हो गए ना, स्टिक हो गए, यानी M one plus M two into में final velocity V. Let us say ये वी वेलोसिटी से आफ्टर कोलिजन मूव करेगा। So now let us solve this. M one is 1.5, U one is 2.5 plus M two is 1.5 and U two is, अब देखो ये अपोजिट डायरेक्शन में तो इसको हम माइनस में लेंगे, यानी minus two point five and it is equals to M one plus M two into V, यानी 1.5 प्लस 1.5 इंटू वी। सो यहाँ से हम 1.5 को अगर कॉमन ले लेते हैं तो ये कितना हो गया 2.5 माइनस 2.5, और यहाँ से भी हम आ, इसको लिख सकते हैं three V. So this will come out to be zero is equals to three V और v is equals to zero metre per second. यानी आफ्टर कोलिजन ये ऑब्जेक्ट, ये पूरा जो कंबाइंड ऑब्जेक्ट है ये मूव नहीं करेगा। इसकी जो वेलोसिटी होगी after collision that will be zero metre per second and this is the answer. इसमें आपको बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो सेकंड मास है इसकी वेलोसिटी को आप नेगेटिव लोगे क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा था, ड्यू टू अपोजिट डायरेक्शन। अगर आपने इसको नेगेटिव नहीं लिया तो आपका आंसर गलत हो जाएगा इस केस में। So this is the question number 11. So now let us see the question number 12. It says according to the third law of motion, when we push on an object, the object pushes back on us with an equal and opposite force. If the object is a massive truck parked alongside the road, it will probably not move. A student justifies this by answering that the two opposite and equal forces cancel each other. Comment on this logic and explain why the truck does not move. So according to this question, जो क्वेश्चन कह रहा है वो क्या कह रहा है कि सपोज एक ट्रक खड़ा है और क्वेश्चन ये है कि अगर हम इस ट्रक को पुश करेंगे तो ये ट्रक मूव नहीं करेगा, जो कि सही बात है कि अगर हम एक ट्रक को पुश करेंगे तो वो ट्रक मूव नहीं करेगा। तो एक स्टूडेंट ने आंसर क्या दिया है कि जितना हम इस पे फोर्स लगा रहे हैं पुश का, जितना हम इस पे पुश का फोर्स लगा रहे हैं उतना ही एक अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है रिएक्शन का, और ये दोनों इक्वल हैं तो ये कैंसिल हो रहे हैं। बट ऐसा नहीं होता। देखो जो फोर्स लग रही है ट्रक के ऊपर, पुश वाली जो फोर्स है वो ट्रक के ऊपर लग रही है, जबकि जो रिएक्शन फोर्स लगेगी वो लगेगी जो इसको पुश कर रहा है। तो दोनों डिफरेंट ऑब्जेक्ट के ऊपर लग रही है, तो दोनों का इक्वल होने का तो कोई मतलब, मतलब नहीं है। The correct answer is the force of push, the force of push is much smaller, is much smaller than the frictional force. और फ्रिक्शनल फोर्स जो है वो मोशन को अपोज करती है। मतलब जो हम ये पुश लगा रहे हैं that is much smaller than the friction force जो कि ट्रक और रोड के बीच में है। अगर ये आपका एक फ्रिक्शनलेस सरफेस के ऊपर होता तो आप पुश करते तो ट्रक मूव कर जाता। So the correct answer is this thing. तो जो जस्टिफिकेशन स्टूडेंट ने दी, सो आप कह सकते हो the justification given by the student is wrong. The correct justification is the force of push is much smaller than the frictional force between the truck and the road.
Between the truck and the road. So this is the correct explanation of question number 12. Now the question number 13. Students, this question is based on the concept of change in momentum. So change in momentum का मैं आपको पहले फॉर्मूला बता देता हूँ क्या होता है। So the change in momentum is equals to final momentum minus initial momentum. कि जो फाइनल मोमेंटम है और जो इनिशियल मोमेंटम है दोनों का जो डिफरेंस होता है वो चेंज इन मोमेंटम कहलाता है। अब चलो क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। A hockey ball of mass 20 gram, this is the hockey ball of mass 20 gram, is traveling at a speed of 10 meter per second and it is struck by a hockey stick. Let us say this is the hockey stick, this is the stick, और बॉल यहाँ पे से टकराती है and it returns it along the original path. मतलब यहाँ पे टकराने के बाद ये दोबारा से अपने ओरिजिनल पाथ के ऊपर लौट जाती है with a velocity of 5 metre per second, यानी वापसी में ये 5 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से चली जाती है। ठीक है, so we have to calculate the change in momentum occurred in the motion of the hockey ball by the force applied by the hockey stick. So let us calculate the initial momentum. So देखो इनिशियल मोमेंटम कितना होगा, mass of ball into velocity. Mass कितना है 200 ग्राम, that means 200 by 1000 KG में कन्वर्ट करना है। वेलोसिटी है 10 मीटर पर सेकेंड, तो ये कितना आ गया, this will come out to be 2 KG metre per second. So ये तो था इनिशियल मोमेंटम। अब देखते हैं कि फाइनल मोमेंटम कितना हुआ। So final momentum is also equals to mass into velocity. It is equals to mass कितना है 200 ग्राम ही है बॉल का, मास तो चेंज होगा नहीं। अब वेलोसिटी कितनी हो गई, अब वेलोसिटी हो गई 5, बट अपोजिट डायरेक्शन में तो हम माइनस फाइव लिखेंगे। So it will come out to minus one metre पर, minus one K G metre per second. So now we have to calculate the change in momentum. So change in momentum is equals to final, that is minus 1 minus initial, that is minus 2. So that is equals to minus 3 kg meter per second.
ठीक है, सो जब आप इसका आंसर लिखोगे total change in momentum is equals to 3 K G metre per second. ये जो माइनस साइन है that is only showing the direction, की जो डायरेक्शन थी इनिशियल मोमेंटम और फाइनल मोमेंटम की वो अपोजिट थी। So the answer is change in momentum is 3 K G metre per second. So now the question number 14. So bullet of mass 10 grams, let us say this is the bullet, एक बुलेट बना लेते हैं, इसका मास है 10 grams, is travelling horizontally with a velocity of 150 meter per second and it strikes a stationary wooden block. Suppose यहाँ पे एक वुडन ब्लॉक है, इसको स्ट्राइक करता है ये बुलेट, और स्ट्राइक करने के बाद let us से इस पोजीशन पे आके बुलेट रुक जाती है। ठीक है, so this is the distance S, और यहाँ तक आने के लिए जो इतना टाइम लिया इसने वो दिया हुआ है 0.03 सेकेंड। ठीक है, now we have to calculate the distance of penetration, that is we have to calculate S of the bullet into the block, and we have to calculate the magnitude of the force exerted by the wooden block on the bullet. So now let us, uh, find out the variables that we need. So the mass of bullet is given as 10 grams. Initial velocity of the bullet is given as 150 meter per second. Final velocity is 0 क्योंकि वो रेस्ट पे आ गया है। टाइम कितना गिवन है हमें 0.03 second. Now with the equation of, uh, first equation of motion v is equals to u plus at, हम यहाँ पे a निकाल सकते हैं। So 0 is equals to 150 plus 0.03 a. So a will come out to be 150 over 0.03, this is minus, so a कितना आ जाएगा ये minus five thousand metre per second square. तो हमने अभी a निकाल लिया। Now to calculate S, we can use the third equation, that is v square is equals to u square plus 2as. V square is 0, u square is 150 का square plus 2 into acceleration is minus 5000, and we have to calculate S. So अगर मैं इसको यहाँ पे ले जाता हूँ तो कितना हो गया ये 10,000 S is equals to 22500. So S will come out to be 2.25 meters. So the distance of penetration into the wooden block is 2.25 meter. So एक तो ये आ गया distance of penetration, ठीक है।
Now we have to calculate the force. Force is simply it is equals to mass into acceleration. Mass is given as 10 grams, but जब force निकालते हैं तो mass किसमें होता है? किलोग्राम में। So 10 by 1000. Acceleration is how much? Minus 5000. So it will come out to be 50 newtons. हम माइनस साइन हटा देते हैं क्योंकि जब हम मैग्नीट्यूड देखते हैं, क्योंकि सिर्फ मैग्नीट्यूड बोला है तो वो पॉजिटिव में ही होता है। Minus sign is just to show that it is acting on a different direction. So these are the answers of question number 14. So students, इस वाले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 11, 12, 13 एंड 14 देखा था। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 15, 16, 17 एंड 18। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको सारे वीडियोस की अपडेट साथ-साथ मिलती रहे। Thank you. Hello students, welcome to easy school classes. Class number, class 9th की फिजिक्स में हम चैप्टर नंबर 9 देख रहे हैं और इसमें हम सॉल्व करेंगे पेज नंबर 128, 129 पे गिवन एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर 15, 16, 17 एंड 18 को। सो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 से। इसमें गिवन है object of mass 1 gram. So let us say एक ऑब्जेक्ट है ये of mass 1 gram, 1 K G sorry, is travelling in a straight line with a velocity of 10 metre per second and it collides with and sticks to a stationary wooden block of mass 5 kg. कि यहाँ पे एक वुडन ब्लॉक रखा हुआ है जिसका मास है 5 kg, स्टेशनरी है, यानी इसकी वेलोसिटी अभी शुरू में कितनी है, 0 मीटर पर सेकेंड। और आफ्टर कोलिजन कुछ इस तरह से हो जाएगा। आफ्टर कोलिजन ये जो बॉल थी या जो ऑब्जेक्ट था ये इससे स्टिक हो जाएगा, यानी कि ये कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। सो, अब इनका टोटल मास कितना हो गया, 1 प्लस 5 that is 6 के जी। सो हमें क्या बताना है, we have to calculate the total momentum just before the impact and just after the impact. So पहले निकालते हैं just before the impact. So before impact momentum कितना होगा, M one U one plus M two U two. M one कितना है 1, यू वन कितना है 10, एम टू कितना है 5 के जी, यू टू कितना है 0। So that will come out to be 10 K G metre per second before impact. Now after impact, after impact it will also be equals to 10 K G metre per second due to the conservation of momentum.
कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम क्या कहता है कि बिफोर इम्पैक्ट जितना मोमेंटम था आफ्टर इम्पैक्ट भी उतना ही होगा। सो, दोनों केस में जस्ट बिफोर इम्पैक्ट भी 10 K G metre per second and after impact भी 10 के जी मीटर पर सेकेंड ही आंसर होगा। Now we have to calculate the velocity of the combined object. Let us say ये आफ्टर कोलिजन वेलोसिटी v से मूव करते हैं। सो आफ्टर इम्पैक्ट कितना है मोमेंटम? 10 के जी, यानी हम लिख सकते हैं mass into velocity is 10 K G metre per second. Mass कितना हो गया कंबाइंड का? 6। वेलोसिटी हमें निकालनी है, so velocity will be equals to ten by six which is equals to five by three, ठीक है ना। टेन बाई सिक्स कितना हो गया? Five by three, that is equals to one point six seven metre per second. So this is the velocity of the combined object after collision. So ये आंसर था क्वेश्चन नंबर 15 का। चलो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। सो क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है? An object of mass 1000 K G, object का जो मास है वो वन थाउजेंड के, सॉरी, हंड्रेड के जी गिवन है, is accelerated uniformly with from a velocity of 5 metre per second to 8 metre per second. यानी जो उसकी इनिशियल वेलोसिटी थी यू, वो कितनी गिवन है? 5 metre per second. So the initial velocity is given as 5 metre per second and v the final velocity is given as 8 metre per second. और ये जो एक्सेलरेशन हुई वो कितने टाइम में हुई? 6 सेकेंड्स में। तो एक तो हमें बताना है कि इनिशियल और फाइनल मोमेंटम कितना है। सो देखो बहुत सिंपल है, initial momentum is equals to mass into initial velocity which is equals to 100 into 5, that is 500 kg meter per second, whereas the final momentum is equals to, final momentum कितने के बराबर होगा? Mass into final velocity, that is 100 into 8 and 800 kg meter per second. तो ये तो निकल गया हमारे पास इनिशियल और फाइनल मोमेंटम। सो इस क्वेश्चन के एक पार्ट तो ये हो गए। सेकंड पार्ट में हमें पता करना है यहाँ पे कि फोर्स का मैग्नीट्यूड कितना होगा। तो हमें पता है फोर्स क्या होती है, मास इनटू एक्सेलरेशन। और इक्वेशन ऑफ फर्स्ट मोशन क्या कहती है, v is equals to U plus A T, या फिर a is equals to V minus U over T.
तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ force is equals to mass into V minus U over T. So that is equals to 100 kg and V minus U is, V is 8, U is 5, and the time given is, how much time is given? 6 seconds. So that will equals to 300 upon 6 or 50 newtons. So this is the force that will be exerted by the object. ठीक है, सो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था जिसका आंसर हम देख लिया। So this is the question number 16। So now the question number 17 देखने में काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है बट बहुत ही सिंपल और थ्योरेटिकल क्वेश्चन है ये। सो इसमें लिखा है कि तीन दोस्त अख्तर, किरण और Rahul were riding in a motor car that was moving with a high velocity. So let us say एक ही मोटर कार के अंदर मूव कर रहे थे बहुत तेज वेलोसिटी के साथ। When an insect hit the windshield, एक इंसेक्ट यहाँ पे आके इनकी विंडशील्ड से टकराया एंड इस विंडशील्ड के ऊपर वो स्टक कर गया। Now Akhtar and Kiran started pondering over the situation, वो लड़ने लगे सिचुएशन के ऊपर। किरण ने कहा कि इंसेक्ट ने बहुत ज़्यादा चेंज इन मोमेंटम झेला है क्योंकि, आ, Kiran suggested the insect suffered a greater change in momentum as compare to the change in momentum of the car. कि जो चेंज इन मोमेंटम हुआ है इंसेक्ट का वो ज़्यादा है compare to car, because the change in the velocity of the insect was much more than the motor car. So हमें बताना है हर एक के सजेशंस के बारे में कि क्या है। सो, जो किरण का सजेशन है दैट इज़ रॉन्ग, क्योंकि जो चेंज इन मोमेंटम होता है वो इक्वल होता है, हम पढ़ चुके हैं principle of conservation of momentum से। So we can say that change in momentum is equal. Then the second one, Akhtar said that since the motor car was moving with a larger velocity, it exerted a large force on the insect. तो अख्तर कह रहा है कि जो कार है वो ज़्यादा वेलोसिटी से मूव कर रही थी तो उसने ज़्यादा फोर्स लगाई होगी इंसेक्ट के ऊपर, बट वो भी सही करेक्ट नहीं है कि हम देख चुके हैं न्यूटन्स के थर्ड लॉ ऑफ मोशन से कि जितनी फोर्स कार ने लगाई होगी उसी की equal and opposite force opposite direction में इंसेक्ट के द्वारा भी लगी होगी। So that is also wrong. Now the third suggestion that was given by Rahul. Rahul said While putting an entirely new explanation said that the both motor car and the insect experience the same force and change in their momentum. Then this is the correct explanation. ठीक है, क्योंकि इन दोनों को अगर रॉन्ग कह रहे हैं हम तो ये आपकी करेक्ट होगी। So this is the answer of question number 17. Now the question number 18, which is the last question of the exercise. How much momentum will a dumbbell of mass 10 kg transfers to the floor if it falls from a height of 80 centimeter? So let us say 80 centimeter की हाइट से एक डम्बेल नीचे ग्राउंड की तरफ गिर जाती है, ठीक है। सो अगर फॉल हो रही है तो जो इसकी इनिशियल वेलोसिटी है वो होगी 0 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। फाइनल हमें पता नहीं है। एक्सेलेरेशन गिवन है towards downwards 10 metre per second square, और जो इसका मास गिवन है वो हमें गिवन है 10 केजी। तो हम इक्वेशन को यूज़ कर सकते हैं, वो है v square equals to U square plus two A S. V हमें पता नहीं है तो हम निकाल लेंगे कि कितनी वेलोसिटी से हिट किया। यू ज़ीरो है, टू इंटू ए कितना है टेन, एस कितना हो गया एट्टी सेंटीमीटर और zero point eight metres. So v will come out to be sixteen, sorry v square is equals to sixteen. So v कितना हो गया फोर मीटर पर सेकेंड। यानी ये बॉल यहाँ पे आई और इसने वेलोसिटी फोर मीटर पर सेकेंड से ग्राउंड को हिट किया और मास था इसका टेन के जी। तो अब हमें निकालना है मोमेंटम। मोमेंटम क्या होता है, मास इंटू वेलोसिटी। मास कितना है टेन के जी, वेलोसिटी कितनी है four, so that will come out to be forty K G metre per second. So this is the answer of question number eighteen. So काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था ये। अगर आप डायग्राम्स बना लेते हो ना फिजिक्स के अंदर तो क्वेश्चन को सॉल्व करना काफ़ी ईजी हो जाता है। सो स्टूडेंट्स, हमने चैप्टर नंबर नाइन कंप्लीट कर दिया यहाँ पे, जिसमें हमने सारे कॉन्सेप्ट्स को भी स्टडी किया है, सारे एग्जाम्पल्स को सॉल्व किया है एनसीईआरटी के, और सारी अनसॉल्व एक्सरसाइजेस को भी हमने सॉल्व किया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट्स मिलती रहें साथ साथ। और नेक्स्ट वीडियो से हम शुरू करेंगे chapter number ten which is gravitation. So this is all for chapter number nine. Thank you for watching the video. Thank you.